एक खबर अभी निकल के आ रही है कि जो lahore 1947 है, इस मूवी को लेके जो खबर है वो ये है, इस मूवी में एक्शन मारधाड़ तो है, लेकिन इस मूवी की सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स इसके डायलॉग्स। एंड क्यों ना हो भाई, जब Sunny Deol और Rajkumar Santoshi एक दूसरे के साथ आएंगे तो भाई आप जस्ट इमेजिन भी नहीं कर सकते कि वो क्या होने वाला है। हिस्ट्री विल रिपीट इटसेल्फ यार। और ऊपर से आमिर खान का प्रोडक्शन, भाई ये प्रोडक्शन के पास तगड़ा पैसा है, ये स्क्रीन काउंट्स को लेके कुछ नहीं कम छोड़ने वाला भाई। मैं तो बोल रहा हूँ कि अगर आमिर खान का भी थोड़ा सा कैरेक्टर, अगर आमिर खान इसमें मुझे लगता है कैमियो करेंगे, और मुझे तो ये भी लगता है कि कैमियो नहीं यार, मैंने एक अपडेट जो सुनी थी ना, अगर ये मूवी सच में वो दिसंबर में आने वाली यही फिल्म है ना वो, तो Aamir Khan as an actor भी है उसमें, तो you can not imagine कि क्या होने वाला है। एंड डायलॉग बाजी इसकी पावर है। मुझे आज से पहले भी ये लगता था कि आमिर खान को कभी ना कभी तो ऑब्वियसली Sunny Deol जी के साथ काम करना था, और क्योंकि वो लगान वर्सेस गदर वो आज तक भूले नहीं है, और उनके भी मन में था कि भाई मैं भी वही एक थीम लेके चलूँ जो गदर वन की थी, और अब पार्टीशन को लेके वो फिल्म ला रहे हैं। ऐसा होने नहीं वाला है कि वो फिल्म में काम नहीं करने वाले भाई। फिल्म प्रोडक्शन तो उनका ही है, पर भाई प्रोडक्शन उनका है, मैं बोल रहा हूँ ना, मार्केटिंग बहुत तगड़ा करते हैं रे वो, बेहतरीन मार्केटिंग होने वाली है, उनका प्रोडक्शन है, तो सीरियसली बोल रहा हूँ। स्क्रीन काउंट्स वगैरह को लेके कोई इशू होने ही नहीं वाला है। जो जी स्टूडियोज़ की तरफ से हुआ है ना, कम कलेक्शन बताना, ये बताना, वो बताना, इस बार ऐसा कुछ नहीं होगा। इनफैक्ट वो जो किंग है ना, कुछ लोग कॉरपोरेट किंग्स, वैसा भी कुछ हो सकता है इस बार। मनी तगड़ा आएगा, हाईएस्ट रिकॉर्ड टूटने वाले सारे, इसलिए बहुत से लोग अब खामोश है। इस जो बन रहा है ना ये इतना बड़ा कॉम्बो आमिर खान और Sunny Deol वाला, Rajkumar Santoshi है ऊपर से, इसीलिए बहुत से लोगों की अभी जो जली पड़ी है ना, उसके पीछे रीज़न है। उनको पहले से ही फ्यूचर दिख रहा है कि कलेक्शन वो इमेजिन ही नहीं कर सकते। और भाई आमिर खान का एक स्टाइल है, बाय चांस दंगल जैसा उसने चाइना में रिलीज़ मार दिया ना, तो उसका वो मार्केटिंग कैसे देखना है वो आमिर खान देख लेंगे चाइना वाला। सो आप समझ लो फिर कि पाजी का कितने रिकॉर्ड्स पे रिकॉर्ड्स होने वाले। और दूसरी बात, जो लोगों को डाउट है ना फिल्म को लेके कि भाई यार वो उस बुक पे नहीं होगी, मैं एक बात बोलूँ, Aamir Khan at present Bollywood में इस सिचुएशन पे है कि उनको खुद का भी करियर बचाना है। वो इतनी बड़ी रिस्क जन्म में नहीं लेंगे खुद के प्रोडक्शंस के साथ, तो वो ऐसा करेंगे ही नहीं जो आप सोच रहे हो, जो एक मन में डर है ना आपको। आमिर खान का कभी भी खुद का प्रोडक्शन रहता है जिसमें उसका नाम शामिल हो जाता है, और जब वो किसी बड़े एक्टर को लेंगे वो कभी भी वो नहीं करेंगे जो आपको जो डर लग रहा है, जो मुझे भी लग रहा था। भाई मिस्टर परफेक्शनिस्ट ऐसे ही नहीं बोलते, कुछ तो परफेक्ट स्टोरी दिमाग में भाई होगी यार। डायरेक्टर पे बिलीव कर लो और Sunny Deol जी पे बिलीव कर लो, वो कोई भी स्टोरी को नहीं हाथ लगाते। तो भाई ट्रस्ट करो, आप समझ नहीं रहे हो कि ये सब क्यों इतने चुप है बॉलीवुड मीडिया वगैरह। अभी आमिर खान ने इतना बड़ा हाथ मारा ना भाई, <laughs> किसी ने सोचा नहीं था रे ये चीज़, मजाक नहीं कर रहा हूँ मैं, वो एक बहुत बड़ा हाथ खेला है भाई। और एक बात याद रखो, उसने आमिर खान ने क्या किया मालूम है, पूरे भारत के जो गांव-गांव वाले भी Sunny Deol की मूवी थिएटर में देखने जाते, ये जो आमिर खान को पता चला है ना, तो उन्होंने क्या किया, गदर जैसी हाइप रहनी चाहिए इसलिए पार्टीशन पे लगे बनाई ये फिल्म। तो आप समझ लो कि Gadar 2 तो छोड़ो, गदर 1 के फुटफॉल्स 5 करोड़ 5.5 करोड़ के थे। तो गदर 1 जैसी स्टोरी और वापस वही हीरो, इसको ही मिस्टर परफेक्शनिस्ट बोलते हैं। और अगर कुछ लोगों को लगे अरे भाई वापस थोड़ी लोग जाएंगे, भाई आप सच में Sunny Deol के फैंस से चैलेंज लगाना चाहते हो कि वो वापस जाएंगे या नहीं? सच में कर दे वापस गदर 1 रिलीज, उससे पहले रिलैक्स मारो, गदर 1 जैसे ही पागल होने वाले हैं। देखो ऑनेस्टली बोलता हूँ, गदर 1 Gadar 2 में बेस्ट कौन सी थी? गदर 1 थी। Gadar 2 थी लेकिन वो उसमें वो उत्कर्ष वगैरह बहुत थे। यहाँ पे आपको उत्कर्ष का स्क्रीनिंग ज़्यादा देखने को उस इसमें तो देखने को ही नहीं मिलेगा, इसमें तो फुल टाइम Sunny Deol देखने को मिलेंगे। तो इमेजिन करो ना, और वो भी गदर 1 जैसा ही फुल, उसमें तो उत्कर्ष छोटा था, गदर 1 में फुल Sunny Deol था। और वही टाइप का अगर माहौल यहाँ पे बन रहा है तो वो Gadar 2 से ज़्यादा क्रेज़ ऑटोमेटिक बनेगा। जो लोग बोल रहे हैं ना कि भाई गदर का नाम नहीं है, गदर का भी नाम चाहिए, ऐसा नहीं है भाई, आप समझ नहीं रहे हो। वो जो थीम है पार्टीशन वाली, वही एक इमोशन है फिर Sunny Deol के लिए। जस्ट इमेजिन करो। तो भाई ये movie R I P all records यार, भूल जाओ सारे रिकॉर्ड बनाने दो इन बच्चों को जितने रिकॉर्ड बनाने हैं। जब इनके पप्पा आएंगे ना सारे रिकॉर्ड खलास कर देंगे। बस चाइना में रिलीज़ मार दे भाई, <laughs> चाइना में भी रिलीज़ मार दे, सच बोल रहा हूँ आमिर खान, अगर दिल बड़ा है तो, क्योंकि उसको ये पता होगा अगर यहाँ भारत में ही ये तगड़ा कमेगा और वर्ल्ड वाइड में भी तगड़े स्क्रीन्स लेके जाएगा आमिर खान। जी स्टूडियोज़ नहीं कर पाया था, ये करेगा। मुझे देखना है लेकिन कि इतना बड़ा दिल है क्या आमिर खान का कि भाई वर्ल्ड वाइड भी अच्छा करेगा।
और चाइना भी लेके जाएगा, तो कहीं ये ना हो कि सच में दंगल का ही रिकॉर्ड तोड़ दे, उसको चलेगा क्या? इसीलिए मुझे लग रहा है कि आमिर खान का भी रोल उस फिल्म में होगा, पॉसिबल ही नहीं कि नहीं होगा भाई। वो इतनी बड़ी रिस्क अगर ले रहा है तो खुद भी आएगा उसमें, क्योंकि उसको हाईएस्ट ग्रॉसर भी तो बनना है। एक ही झटके में आके वापस दंगल का रिकॉर्ड तोड़ के हाईएस्ट ग्रॉसर, इसमें Sunny Deol जी के फैंस को भी फ़ायदा है। तो सोचो ज़रा, डीप है ये सब। Take care guys.